नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूँ स्मृति रस्तोगी। आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं सुर्खियों से। 11 दिसंबर से 8 जनवरी तक संसद का शीतकालीन सत्र बुलाने का सरकार का फैसला। संसदीय मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से की अनुशंसा। 20 कार्य दिवसों में मुस्लिम महिलाओं के अधिकारों से जुड़े अध्यादेश समेत कई अहम बिलों पर होगी चर्चा। सिंगापुर में क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी शिखर सम्मेलन में शामिल हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। व्यापक और संतुलित आर्थिक साझेदारी के लिए मुक्त व्यापार समझौते को जल्द लागू करने पर दिया जोर। अमेरिकी उपराष्ट्रपति माइक पेंस के साथ आतंकवाद से निपटने समेत आपसी सहयोग के कई अहम मसलों पर चर्चा। राफेल डील की जांच कराने की मांग से जुड़ी याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने सुरक्षित रखा फैसला। कीमतों का खुलासा करने को लेकर केंद्र को राहत। वायुसेना से ली रक्षा जरूरतों से जुड़ी जानकारी। छत्तीसगढ़ में दूसरे चरण के लिए चुनाव प्रचार तेज। बीजेपी के लिए केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने की कई रैलियां। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कोरबा और कबीरधाम में जनसभा को किया संबोधित। दोनों दलों का एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप। अंतरिक्ष में इसरो की एक और बड़ी कामयाबी। तमिलनाडु के श्रीहरिकोटा से सबसे भारी रॉकेट जीएसएलवी मार्क थ्री की दूसरी सफल उड़ान। जी सैट ट्वेंटी नाइन उपग्रह को कक्षा में किया स्थापित। देश के दूर दराज के इलाकों में संचार जरूरतों को पूरा करने में मिलेगी मदद। संसद का शीतकालीन सत्र अगले महीने की 11 तारीख से बुलाया जा सकता है, जो करीब एक महीने तक चलेगा। संसदीय मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने 11 दिसंबर से संसद का शीतकालीन सत्र बुलाने का फैसला किया है और इसके लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से अनुशंसा की गई है। ये सत्र 8 जनवरी तक चलेगा। इस बारे में संसदीय कार्य राज्य मंत्री विजय गोयल ने आज जानकारी दी। उन्होंने कहा कि इस बार शीतकालीन सत्र में 20 कार्य दिवस होंगे और इस दौरान कई महत्वपूर्ण अध्यादेशों और अहम बिल लाए जाने हैं। संसद का शीतकालीन सत्र अक्सर नवंबर में शुरू होता है, लेकिन ये लगातार दूसरा साल है जब शीतकालीन सत्र दिसंबर में बुलाया जाएगा। इस बार पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनावों को शीतकालीन सत्र में देरी की वजह माना जा रहा है।
कैबिनेट की संसदीय मामलों की समिति ने यह तय किया है कि अगला शीतकालीन सत्र 11 दिसंबर से 8 जनवरी तक रहेगा। लगभग एक माह चलने वाले इस सत्र में 20 कार्य दिवस मिलेंगे और मैं समझता हूँ कि इसमें तीन अध्यादेशों और कई महत्वपूर्ण बिलों के ऊपर चर्चा होगी। तीन जो महत्वपूर्ण अध्यादेश हैं उसमें एक मुस्लिम महिलाओं के अधिकारों को लेकर है, दूसरा इंडियन मेडिकल काउंसिल के ऊपर है और तीसरा कंपनीज अमेंडमेंट के ऊपर है। इसके अलावा आठ राज्यसभा में और पंद्रह लोकसभा में महत्वपूर्ण जो बिल हैं वो उस पर चर्चा होगी। और मैं समझता हूँ कि बहुत से और महत्वपूर्ण विषय आएँगे। सरकार पहले से ही कहती है कि वो हर विषय पर जो भी संसद में नियमों के अनुसार है उस पर चर्चा करने के लिए तैयार है।
और अब बात पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव से जुड़ी। छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का प्रचार तेज हो गया है। इस दौर में राज्य विधानसभा की बहत्तर सीटों के लिए 20 नवंबर को वोट डाले जाएँगे। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और बीजेपी की स्टार प्रचारक और अभिनेत्री हेमा मालिनी ने अपनी पार्टी के उम्मीदवारों के समर्थन में प्रदेश के विभिन्न स्थानों में चुनाव सभाएँ की। बीजेपी प्रदेश में चौथी बार अपनी सरकार बनाने की कोशिशों में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने बिलासपुर में चुनावी रैली को संबोधित किया। उन्होंने पहले दौर में शानदार मतदान के लिए राज्य की जनता को धन्यवाद दिया और बीजेपी की ओर से प्रदेश और गरीबों के हित में किए गए कामों की चर्चा की।
गरीब के परिवार में भी शौचालय बनने चाहिए, केवल अमीरों के परिवार में परिवार में ही शौचालय नहीं होनी चाहिए। गरीब परिवार के माताओं बहनों की इज्जत और अजमत होती। इस हिंदुस्तान में चिंता करने वाली पहली सरकार यदि कोई आई है तो मोदी जी के नेतृत्व में बहनों भाइयों हम लोगों की सरकार आई। ये लोग तो यह नहीं चाहते थे कि छत्तीसगढ़ अलग से राज्य राज्य बन जाए, उत्तराखंड अलग से राज्य बन जाए, झारखंड अलग से राज्य बन जाए, लोग नहीं चाहते थे। लोग कहते थे छोटे छोटे राज्य बन जाएँगे, संसाधन कहां से आएगा, ये तो ऐसे ही गरीब हैं, पिछड़े हुए हैं, और गरीब हो जाएँगे, पिछड़े हो जाएँगे।
इस बीच बीजेपी की तरफ से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पहले धमतरी में चुनावी रैली को संबोधित किया। इसके बाद उन्होंने रायगढ़ भी चुनावी रैली को संबोधित किया। इस रैली में उन्होंने छत्तीसगढ़ में कांग्रेस शासन के दौरान राज्य और इसके लोगों की अनदेखी का आरोप लगाया।
छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों को विरासत में कांग्रेस ने नक्सलवाद दिया। मित्रों, कांग्रेस की इस अराजकतापूर्ण, विभाजनकारी और अलगाववाद और अराजकता को बढ़ावा देने की इस दुरभिसंधि को पूरी तरह समाप्त करने के लिए लोकतंत्र में एक अवसर पाँच वर्ष में हम सबके सामने आता है।
वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भी छत्तीसगढ़ के दौरे पर हैं। दौरे के दूसरे दिन वो आज कोरबा, कबीरधाम, बिलासपुर और दुर्ग में आम सभाएँ कर रहे हैं। उन्होंने आज कोरबा के कटघोरा में अपनी पहली रैली में रोजगार और जमीन के मुद्दे पर जोर दिया। उन्होंने आरोप लगाया कि यहाँ लोगों से जमीन छीनी जाती है, लेकिन मुआवजा नहीं मिलता और जमीन छीनने के बाद भी उद्योग नहीं लगता, फिर भी उनकी जमीन वापस नहीं दी जाती है। कांग्रेस अध्यक्ष ने यहाँ से पार्टी प्रत्याशी पुरुषोत्तम कंवर को वोट देने की अपील की।
कि आज छत्तीसगढ़ में बिना आपसे पूछे, बिना किसानों से, आदिवासियों से, गरीब लोगों से पूछे आपकी जमीन छीन ली जाती है। और जब आपकी जमीन पर उद्योग नहीं लगता, पाँच साल के अंदर उद्योग नहीं लगता, तब भी आपको आपकी ही जमीन वापस नहीं मिलती है और आपको सही कॉम्पनसेशन भी नहीं मिलता। कांग्रेस पार्टी की यहाँ सरकार आने वाली है, तो मैं आपको यहाँ से आश्वासन देना चाहता हूँ कि जैसे ही छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, वैसे ही जमीनी अधिग्रहण बिल छत्तीसगढ़ में हम लागू कर देंगे।
राहुल गांधी ने कोरबा के बाद कबीरधाम में भी जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस लोगों के पैसे को सरकारी स्कूल और सरकारा, सरकारी अस्पताल में लगाना चाहती है, जबकि बीजेपी के लोग अस्पतालों, कॉलेज, यूनिवर्सिटी को प्राइवेट कर देते हैं। राजस्थान में अगले महीने होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस महासचिव अशोक गहलोत और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सचिन पायलट भी मैदान में उतरेंगे। अशोक गहलोत ने आज कांग्रेस मुख्यालय में इस बारे में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि वो खुद और सचिन पायलट भी चुनाव लड़ेंगे। फिलहाल दोनों नेता किन सीटों से चुनाव लड़ेंगे, इसे लेकर कोई ऐलान नहीं किया गया है, लेकिन अशोक गहलोत जोधपुर की सरदारपुरा सीट से चुनाव लड़ते रहे हैं। राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने अभी तक अपने एक भी उम्मीदवार का नाम का ऐलान नहीं किया है, जबकि बीजेपी ने प्रदेश राजस्थान की 200 विधानसभा सीटों के लिए 7 दिसंबर को वोट डाले जाने हैं और वोटों की गिनती 11 दिसंबर को होगी। टिकट बंटवारे को लेकर चल रही गहमा-गहमी के बीच आज बीजेपी सांसद हरीश मीणा कांग्रेस में शामिल हो गए। उन्होंने कांग्रेस मुख्यालय में अशोक गहलोत और सचिन पायलट की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ग्रहण करी। कांग्रेस को उम्मीद है कि उन्हें हरीश मीणा का साथ मिलने से चुनाव में फायदा होगा।
देश ने आज अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक और कामयाबी हासिल की है। आज शाम श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से देश का नवीनतम संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी नाइन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। अपनी दूसरी उड़ान में G S L V M K three rocket ने जी सैट ट्वेंटी नाइन उपग्रह को करीब 16 मिनट में इसके शुरुआती भूस्थिर कक्षा में स्थापित किया।
This mission is very important mission regarding GSLV Mark 3 program as well as GSAT satellite series, because this is the second successive successful mission of GSLV launcher, Mark 3 launcher, that clearly shows that now the, the heaviest launcher of India is completed its development flight and entering majestically into their operational groups of launchers of ISRO, that is along with the PSLV and GSLV.
G SAT twenty nine उपग्रह में के ए और के you band में उच्च शक्ति के संचार ट्रांसपोंडर लगे हुए हैं। ये उपग्रह 10 साल से अधिक समय तक काम करेगा। देश के दूर दराज वाले इलाकों में उच्च गति के संचार को बढ़ावा मिल सकेगा। पांचवी पीढ़ी का प्रक्षेपण यान G S L V mark three महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इसके सफल प्रक्षेपण के साथ ही राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो 4 टन तक के भारी प्रक्षेपणों के लिए तैयार हो जाएगी। इसकी सफलता से अगले साल के महत्वपूर्ण मिशन चंद्रयान 2 के लिए भी सहायता मिलेगी। जी सैट ट्वेंटी नाइन उपग्रह के सफल प्रक्षेपण के बाद डाटा हस्तांतरण की गति बढ़ेगी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने इसरो के वैज्ञानिकों को उनकी कामयाबी पर बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट किया कि इससे दूर दराज के इलाकों में संचार सुविधाओं में इजाफा होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उपग्रह और G S L V mark three के सफल प्रक्षेपण पर वैज्ञानिकों को बधाई दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर में आज क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी शिखर सम्मेलन में शिरकत की। इसमें सदस्य देशों के बीच प्रस्तावित मुक्त व्यापार समझौते को अंतिम रूप देने पर हुई प्रगति की समीक्षा की गई। इसमें प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत बेहतर, व्यापक और संतुलित क्षेत्रीय आर्थिक साझेदारी के लिए समझौते के जल्द अंतिम रूप देने के लिए प्रतिबद्ध है, जो सभी देशों के लिए फायदेमंद साबित हो। मुक्त व्यापार समझौते को लेकर ये बातचीत 16 देशों के बीच चल रही है। इनमें से 10 आसियान देश के अलावा भारत, ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, न्यूजीलैंड और कोरिया गणराज्य शामिल हैं।
So which means that India is strongly committed. And as regards concern, since the developmental circumstances of each of the country is different, and therefore he urged that any such agreement should be, which is finalized, should be modern, comprehensive, balanced, and mutually beneficial, which means it should benefit all the member countries who are participating.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि टेक्नोलॉजी से भारत में लोगों की जिंदगी में बदलाव आ रहा है और ये नई दुनिया में काफी कई तरह के मौके तैयार कर रहा है। सिंगापुर में फिनटेक सम्मेलन के उद्घाटन सत्र में उन्होंने कहा कि भारत ने फाइनेंस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में तेजी से प्रगति की है। ऐसे में फिनटेक कंपनियों और स्टार्टअप्स के लिए भारत सबसे अच्छा ठिकाना है। भारत की विकास यात्रा में फिनटेक के छह बड़े फायदे भी गिनाए हैं। सिंगापुर यात्रा के पहले दिन बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फिनटेक यानी वित्तीय और प्रौद्योगिकी सम्मेलन को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि आज तकनीक कई तरह के नए मौके तैयार कर रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि तकनीक के क्षेत्र में बीते कुछ सालों में भारत ने लंबी छलांग लगाई है। यहाँ बायोमेट्रिक आइडेंटिटी, नए बैंक खातों और सेल फोन की मदद से विश्व का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हुआ है। ऐसे में फिनटेक कंपनियों और स्टार्टअप्स के लिए भारत सबसे बेहतरीन जगह है।
There is an explosion of fintech innovation and enterprise in India. It has turned India into a leading fintech and startup nation in the world. The future of fintech and Industry 4.0 is emerging in India. Our youth are developing apps that are making the dream of paperless, cashless, presenceless, and yet safe and secure transactions possible for all.
प्रधानमंत्री ने कहा कि फिनटेक नवाचार और ज्ञान की शक्ति में विश्वास और दुनिया को बेहतर बनाने में भरोसे का उत्सव है। उन्होंने भारत की विकास यात्रा में फिनटेक के छह बड़े फायदे गिनाए। इसमें पहुंच, समावेशन, संपर्क, जीवन सुगमता, अवसर और जवाबदेही शामिल है।
This enormous talent pool in India benefits from the ecosystem created by initiatives such as Digital India and Startup India, and by supportive policies, incentives, and funding programs. It also helps that India has the largest data consumption in the world and the cheapest rates for data.
पहली बार है जब किसी शासन अध्यक्ष ने फिनटेक यानी वित्तीय और प्रौद्योगिकी सम्मेलन को संबोधित किया है। इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने Apex online global fintech market place का भी शुभारंभ किया। इससे पहले उन्होंने सिंगापुर फिनटेक उत्सव में भारतीय पवेलियन का भी दौरा किया। प्रदर्शनी में भारत समेत 16 देशों की कंपनियाँ हिस्सा ले रही हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिन की सिंगापुर यात्रा पर हैं। इस दौरान वो पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन आसियान भारत अनौपचारिक बैठक में शिरकत करेंगे। पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन से इतर प्रधानमंत्री ने आज सिंगापुर के प्रधानमंत्री से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने के उपायों पर चर्चा हुई। इस दौरान वित्तीय तकनीक में सहयोग के अलावा संपर्क बढ़ाने और क्षेत्रीय आर्थिक एकीकरण पर विचारों का आदान प्रदान हुआ। प्रधानमंत्री का आज थाईलैंड के प्रधानमंत्री से भी मुलाकात का कार्यक्रम है। सिंगापुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी उपराष्ट्रपति माइक पेंस से भी मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच रक्षा सहयोग और स्वतंत्र और मुक्त भारत प्रशांत की जरूरत समेत अहम द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा हुई। भारत ने आतंकवाद को लेकर अपनी चिंताओं के बारे में जानकारी दी। अमेरिकी उपराष्ट्रपति ने भारत के विकास की सराहना की और कहा कि ये क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक सकारात्मक कारक है। ईरान पर लगे अमेरिकी प्रतिबंधों के बाद दोनों देशों की नेताओं की ये पहली बैठक है।
There was a lot of discussion on energy. This is a new sector in Indo-US relations. Uh, we have begun importing oil and gas from the United States. Uh, it is expected to be uh, valued at about $4 billion this year. And uh, we expressed our readiness to import more gas and more oil from the United States uh, uh, as a way of expanding trade. Uh, another area which we felt also would, would be important on the economic front uh, would be the defense sector. Uh, there, of course, uh, uh, both sides agreed that there has been a substantial enhancement in our uh, defense relationship, in our uh, uh, imports of equipment from the United States.
But Prime Minister in particular stressed that there was a great opportunity for the United States in India in making uh, uh, defense uh, equipment and in setting up uh, defense industry in India. Not only because India is a substantial market, but because uh, the, the way we are placed regionally, we are uh, we can become a hub for uh, exports to the rest of the region. So he uh, conveyed to Vice President Pence that he hoped the Trump administration would recognize this as a new opportunity, uh, as a new economic opportunity as well. Uh, the Indo-Pacific did come up for discussion. Uh, Prime Minister referred to his speech here in Singapore in June at the Shangri-La Dialogue, uh, in which he had outlined India's vision on the Indo-Pacific. Uh, we uh, conveyed to Pres- Vice President Pence that uh, his vision of the Indo-Pacific was gaining acceptability uh, and that we should utilize the forthcoming East Asia Summit uh, to further build upon that. Uh, Vice President Pence also spoke of a free and open Indo-Pacific. Uh, he felt that India's contribution in ensuring this uh, would be important, and we then discussed how both sides can strengthen uh, cooperation in this area to ensure that uh, this is uh, an area of growth, of prosperity, of development, and of benefit for the, the countries of the region in the future.
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर में ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन से भी मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच व्यापार, निवेश को बढ़ाने को लेकर चर्चा हुई। साथ ही रक्षा, सुरक्षा समेत कई क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर भी चर्चा हुई। भारतीय प्रशासनिक सेवा के तिरानवे फाउंडेशन कोर्स के प्रशिक्षु अधिकारियों के साथ हैदराबाद में आज उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने मुलाकात की। इस दौरान उपराष्ट्रपति ने प्रशिक्षु अधिकारियों के जनता के हितों को सर्वोपरि रखते हुए काम करने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को खुद को स्थिति के हिसाब से ढालते हुए पुरानी प्रथाओं को बदलने की दिशा में काम करना चाहिए ताकि लोक कल्याण के कामों में तेजी लाई जा सके। उपराष्ट्रपति ने देश में सामाजिक, सांस्कृतिक, भाषाई, धार्मिक और आर्थिक मतभेदों को दूर करने पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि निर्णय लेने और विकास के कामों से जुड़े एजेंडे में आम आदमी की भूमिका भी होनी चाहिए। उपराष्ट्रपति ने अधिकारियों से कल्याण संबंधित मुद्दों समेत विभिन्न सामाजिक, आर्थिक मुद्दों पर भी चर्चा की और प्रशिक्षु अधिकारियों को उनके पेशेवर जीवन में सफलता के लिए शुभकामनाएं दी।
Every service has its own unique character, personality, responsibility, and a specific role to play in spearheading inclusive and sustainable development.
It is only when all the civil services work together in unison, complementing and supporting each other with their specific domain, experiences and expertise, that India's growth story would gain the much required momentum and direction.
Rafale विमान सौदे की जांच को लेकर दायर याचिकाओं पर सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पीठ ने मामले की सुनवाई की। इस दौरान रक्षा मंत्रालय और एयरफोर्स के बड़े अधिकारी भी अदालत पहुंचे। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने एयर वाइस मार्शल चेलापति से राफेल विमान को लेकर जानकारी ली। चेलापति ने कोर्ट को बताया कि वायुसेना में ताज़ा तरीन विमान सुखोई थर्टी शामिल किया गया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वायुसेना को पांचवी पीढ़ी के विमानों की जरूरत है, इसीलिए राफेल का चयन किया गया है। सुनवाई के दौरान अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने गोपनीयता का हवाला देते हुए राफेल विमान की कीमतों का खुलासा करने की मांग का विरोध भी किया। अदालत ने केंद्र को राहत देते हुए कहा कि जब तक कोर्ट तय नहीं करे तब तक सरकार को राफेल की कीमतों के बारे में जानकारी देने की जरूरत नहीं है। इससे पहले सरकार ने सोमवार को सुप्रीम कोर्ट और याचिकाकर्ताओं को 36 राफेल विमानों की खरीद के संबंध में लिए गए फैसले से संबंधित दस्तावेज सौंपे थे। सरकार ने कोर्ट को बताया था कि डील करने का फैसला साल भर चली बातचीत के बाद लिया गया। दिल्ली के मुख्य सचिव अंशु प्रकाश के खिलाफ विशेषाधिकार हनन की कार्रवाई को चुनौती देने वाली याचिका पर दिल्ली हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार, दिल्ली सरकार, दिल्ली विधानसभा अध्यक्ष के कार्यालय और दिल्ली उपराज्यपाल से जवाब मांगा है। दरअसल दिल्ली विधानसभा की सवाल और संदर्भ समिति यानी क्यूआरसी और प्रोटोकॉल समिति की शिकायतों के आधार पर सदन की विशेषाधिकार समिति ने अंशु प्रकाश के खिलाफ कार्रवाई शुरू की है और उन्होंने समितियों के समक्ष दो बार पेश हो, नहीं होने के चलते नोटिस भेजा गया है, जिसके खिलाफ दिल्ली के मुख्य सचिव हाईकोर्ट पहुंचे हैं। उन्होंने कोर्ट से विशेषाधिकार हनन की कार्रवाई को रद्द करने की मांग की है। दिल्ली सरकार ने मामले में तर्क दिया है कि अंशु प्रकाश के साथ कथित बदसलूकी के मामले में जो 11 लोग आरोपी बनाए गए हैं वो इन समितियों का हिस्सा नहीं हैं। वहीं अंशु प्रकाश के वकील का कहना है कि समितियों में कुछ सदस्य ऐसे भी हैं जिन्होंने चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ शिकायत की हुई है। अंशु प्रकाश के वकील ने यह भी कहा है कि चीफ सेक्रेटरी दिल्ली विधानसभा की समितियों के समक्ष खुद नहीं जा सके, इसलिए उन्होंने अपने सेक्रेटरी भेजा था, लेकिन समिति की तरफ से बैठक को रद्द कर दिया गया। कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई के लिए 27 नवंबर की तारीख तय की है।
दिल्ली एनसीआर में बीती रात हुई हल्की बारिश के बावजूद प्रदूषण की हालात में कोई खास सुधार नहीं आया है। दिल्ली की वायु गुणवत्ता की स्थिति खराब स्थिति में बनी हुई है। बूंदाबांदी के बाद भी बुधवार सुबह दिल्ली में धुंध की चादर देखने को मिली। प्रदूषण का स्तर इतना खतरनाक है कि कई लोग सुबह के वक्त पार्कों में भी नहीं जा पा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ दिल्ली में भारी वाहनों के प्रवेश पर लगी रोक भी हट गई है। अब ये वाहन रात 11 बजे से सुबह 6 बजे के बीच ही दिल्ली में चल सकेंगे। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण ने पंजाब सरकार पर प्रदूषण मामले में 50 करोड़ रुपए का जुर्माना ठोका है। सतलुज और ब्यास नदी में गंदगी फैलाने के मामले में ये कार्रवाई की गई है। एनजीटी ने पंजाब सरकार को जुर्माने की रकम दो हफ्ते में जमा करने का निर्देश दिया है। ये रकम केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को चुकाई जाएगी। दरअसल एनजीटी ने सतलुज और ब्यास नदी में गंदगी फैलाए जाने को लेकर एक कमेटी बनाई थी, जिसकी रिपोर्ट में दोनों नदियों में प्रदूषण के लिए पंजाब सरकार को जिम्मेदार ठहराया गया है। जम्मू कश्मीर पुलिस ने आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन के दो स्थानीय आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। सुरक्षा बलों ने इन आतंकियों पुलवामा जिले से हिरासत में लिया है। सुरक्षा बलों को आज सुबह यह कामयाबी उस वक्त हाथ लगी जब उन्होंने खुफिया जानकारी मिलने पर अवंतीपुरा इलाके में छापेमारी की। पकड़े गए आतंकी इस इलाके के पंजगाम में एक इमारत में छुपे हुए थे। गिरफ्तार किए गए आतंकियों के पास से ग्रेनेड लॉन्चर, हथगोले और भारी मात्रा में असला बरामद किया गया है। दिल्ली के प्रगति मैदान में इस साल का ट्रेड फेयर शुरू हो गया है, लेकिन हर साल के मुकाबले इस बार मेले का आयोजन छोटे स्तर पर किया गया है और इसकी वजह है प्रगति मैदान के एक बड़े हिस्से में चल रहा निर्माण कार्य। ट्रेड फेयर में हर साल करीब 6000 प्रतिभागी शामिल होते हैं, लेकिन इस बार जगह की कमी के चलते यहाँ 800 प्रतिभागी ही हिस्सा ले रहे हैं।
राजधानी दिल्ली के प्रगति मैदान में बुधवार से 38वें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले की शुरुआत हुई। इस बार मेले की थीम महात्मा गांधी से प्रेरित है, जिसका नाम रूरल एंटरप्राइज इन इंडिया रखा गया है। ट्रेड फेयर में भारत की पार्टनर कंट्री अफगानिस्तान और फोकस कंट्री नेपाल है, जबकि फोकस राज्य झारखंड को बनाया गया है।
MSME sector is a very very important sector और स्पेशली फॉर this nation.
40% of the manufacturing sector is, manufacturers come from the this MSME sector, rural enterprises. We have to develop the rural enterprises. We have to encourage them.
पिछली बार की तरह इस बार भी पाकिस्तान ने ट्रेड फेयर में हिस्सा नहीं लिया है। इस बार ट्रेड फेयर में भारत के साथ 15 देश शामिल हैं, जिनमें अफगानिस्तान, नेपाल, चीन, हांगकांग, किर्गिस्तान, ईरान, म्यांमार, नीदरलैंड्स, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, थाईलैंड, टर्की, ट्यूनीशिया, वियतनाम और यूएई शामिल हैं। हर साल जो मेला प्रगति मैदान के बहुत बड़े हिस्से में आयोजित होता था, इस बार निर्माण कार्यों के चलते वो सिर्फ 20 फीसदी हिस्से में लगा है। यानी इस बार लोगों को ट्रेड फेयर में कम स्टॉल देखने को मिलेंगे।
As the nation celebrates the 150th year of Mahatma Gandhi's birth anniversary, the theme of this year, Rural Enterprises in India, seems so appropriate. It will help highlight the issues of rural artisans, craftsmen and farmers, issues of rural credit, backward and forward linkages, marketability, among others.
ट्रेड फेयर 14 नवंबर से 27 नवंबर तक चलेगा और पहले चार दिनों तक सिर्फ कारोबारी ही ट्रेड फेयर का दौरा कर सकेंगे। उसके बाद 18 नवंबर से मेले को जनता के लिए खोल दिया जाएगा। ट्रेड फेयर के मद्देनजर दिल्ली मेट्रो ने भी खास इंतजाम किया है। लोगों को दिल्ली मेट्रो के छियासठ स्टेशनों पर ट्रेड फेयर की टिकट मिल सकेगी। हालाँकि भारी भीड़ के चलते प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन को टिकटिंग काउंटर की लिस्ट से बाहर रखा गया है। अनु दीवान, Rajya Sabha TV.
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।